नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम कनिष्ठ सहायक का जो nd शिफ्ट का पेपर है उसकी आंसर की को यहाँ पे देखने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करेंगे। सभी 100 प्रश्नों के उत्तर हम यहाँ पे देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले हमने जो पहली शिफ्ट का पेपर है उसको सुबह मॉर्निंग में अपलोड किया था। आप वहां पे जाके जिनका मॉर्निंग शिफ्ट थी वो वहां पे जाके क्वेश्चन को अपने मैच कर सकते हैं। ये nd शिफ्ट का पेपर है। चलिए, पहला प्रश्न था, निम्न में से प्रताचार पत्राचार के किस प्रारूप में संबोधन या स्वनिर्देश नहीं होता है? सही आंसर है आपका ऑप्शन ए, जो आपके ज्ञापन होते हैं, विज्ञप्ति निकाली जाती है, वहां पे संबोधन की आवश्यकता नहीं होती है। दूसरा प्रश्न है, निसीम और उत्पत्ति शब्दों के विलोम शब्दों का सही जोड़ा क्या होगा? आपने इन दोनों शब्दों के विलोम शब्दों का जोड़ा बताना था। ऐसा पैटर्न मैंने आपको कहा था कि UPSSC में पूछा जा रहा है, यूपी वीडियो में पूछा जा रहा है कि आपको दो शब्द दे देगा, उनका जोड़ा पूछेगा, और यहाँ पे जोड़ा पूछा गया है। ठीक है, अगर आप देखें उत्पत्ति का तो इसका जो विलोम होना था ये ऑप्शन ए होना था। निस्सीम का होना है सीमित, और उत्पत्ति यानी कि किसी चीज का उदय होना, और नाश यानी कि किसी चीज का नाश होना। अगला प्रश्न है, अभिजात शब्द का अर्थ क्या होता है? अभिजात शब्द का अर्थ होता है आपका ऑप्शन सी पूज्य। ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। चौथा प्रश्न है, प्रश्न का सही वर्ण विच्छेद क्या होगा? तो देखिए, आपको प्रश्न का वर्ण विच्छेद करना था, इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए है। ठीक है, तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है, आप इसको ध्यान रखें। प्रश्न का सही वर्ण विच्छेद यही होगा। देखिए, जो आपके यहाँ पे आधा होता है, जैसे यहाँ पे गोलवाली शाह है, जो प्रश्न के बीच में गोलवाली शाह है ये आदि है, तो इसके बाद आपका जो स्वर आता है वो नहीं आएगा। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना था वर्ण विच्छेदों में। नेक्स्ट है, गरम शब्द निम्न में से किस भाषा से Hindi में आया है? तो जो गरम शब्द है ये आपके फारसी भाषा का शब्द है और वहीं से ये Hindi में आया है। नेक्स्ट है, वह घर पहुंच गया, इस वाक्य में पहुंच गया निम्नांकित में से किस क्रिया का उदाहरण है? तो वह घर पहुंच गया ये आपकी कौन सी क्रिया है? ये आपकी पूर्वकालिक क्रिया है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अव उपसर्ग लगाकर नहीं बना है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी अवदेश जो है यहाँ पे आपका अव उपसर्ग नहीं लगा है। ठीक है, बाकियों में अव उपसर्ग लगा है। अगला प्रश्न है, स्पर्श संघर्षी व्यंजन कौन से हैं? तो देखिए, अगर आपने वर्णमाला को अच्छे से पढ़ा होगा, अगर आपने लूसेंट की Hindi को भी अच्छे से पढ़ा होगा, तो वहां पर साफ बताया गया है कि जो आपका चा वर्ग है इनको स्पर्श संघर्षी भी कहा जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होना था। सिर्फ संघर्षी पूछा होता तो यहाँ पे सा आंसर होता। अगर स्पर्श की बात करें तो स्पर्श व्यंजन आपके पांच वर्ग होते हैं, लेकिन आपने लूसेंट में पढ़ा होगा जो चा वर्ग होता है उस वर्ग को स्पर्श संघर्षी भी माना जाता है।
निम्नलिखित में से सन्मति का संधि विच्छेद क्या होगा? तो नवे का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है, सतधनमति सन्मति का आपका सही आंसर होगा, ठीक है, संधि विच्छेद। नेक्स्ट है, निम्नांकित शब्दों में से पुल्लिंग शब्द कौन से हैं? तो गुण दोष जो हैं ये आपके पुल्लिंग शब्द होते हैं, ठीक है। यौगिक संज्ञा कहते हैं। यौगिक संज्ञा क्या होती हैं? वे संज्ञाएं जिनके भिन्न भिन्न शब्द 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 आर्थक सार्थक होते हैं, ठीक है। तो जिन संज्ञाओं के भिन्न भिन्न शब्द सार्थक हों उनको हम यौगिक संज्ञा कहते हैं, ठीक है। जो सज्जन जो सज्जन होता है उसका सभी लोग आदर करते हैं, किस प्रकार का वाक्य है? तो ये आपका एक मिश्र वाक्य है, ठीक है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होना है। नेक्स्ट है, निम्न में से उत्पत्ति की दृष्टि से सौभाग्य शब्द क्या है? देखिए सौभाग्य शब्द आपका तत्सम शब्द है और इसका जो तद्भव होता है वो सुहाग होता है। तो अगर आपको तद्भव भी याद होता तो आप इसको मार देते टिक, ठीक है। तो सौभाग्य का सही आंसर क्या है? ये आपका तत्सम शब्द है। अगला प्रश्न है, समस्त कारणों के रहते हुए भी कार्य की उत्पत्ति ना हो तो अलंकार होता है। अगर समस्त कारण है वहां पे फिर भी कार्य की उत्पत्ति ना हो तो वो आपका विशेषोक्ति अलंकार होता है, ठीक है। और कारणों के ना रहते हुए भी कार्य की उत्पत्ति हो जाए उसको विभावना कहते हैं, ठीक है। तो आयोग, जैसे हमने जब 26 तारीख वाले पेपर को सॉल्व किया था वहां पे भी हमने बात करी थी कि आयोग अब आपको ऑप्शन इस तरीके से बना के दे रहा है कि ऑप्शन में आपको कंफ्यूज कर रहा है, और इस एग्जाम में उसने सारे ऑप्शन, बहुत सारे ऑप्शन इस तरीके से दिए, क्वेश्चन सिंपल था, ऑप्शन उसने घुमा दिए ताकि आप कंफ्यूज हो सके, ठीक है। तो विभावना इसका ठीक उल्टा होता है, सही आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द कौन सा है? इनमें से जो शुद्ध शब्द है वो है आपका ऑप्शन ए अधिशासी, यहां पे शुद्ध शब्द होगा। पानी पीकर घर पूछना, ये तो आसान था, बता देंगे। काम निकलने के बाद सोचना, ठीक है, इसका अर्थ होता है पानी पीकर घर पूछना। नेक्स्ट है, निम्न में से सुरसरी का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? देखिए सुरसरी का पर्यायवाची शब्द होता है यहाँ पे जानवी, ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी को साहित्य अकादमी पुरस्कार किस रचना के लिए मिला था? देखिए हजारी प्रसाद द्विवेदी को 1973 में इनकी रचना आलोक पर्व के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। कोई शब्द में कौन सा सर्वनाम है? तो ये भी Hindi का एक आसान सा प्रश्न है, लूसेंट में ही आपको मिल जाएगा, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। विपात्र के लेखक कौन है? सही आंसर है गजानन माधव मुक्तिबोध, ऑप्शन डी यहां पे सही उत्तर है, विपात्र के लेखक हैं। ये आपके Hindi के प्रश्न थे। अब चलेंगे जीके और यूके के प्रश्नों पे।
पहला है आपका भारतीय रक्षा सेवा में सम्मिलित चिनूक क्या है। देखिए चिनूक की बात करें तो ये एक हेलीकॉप्टर है। आपने न्यूज़ में भी कई बार देखा होगा कि चिनूक हेलीकॉप्टर भारतीय सेना में शामिल हो गया इस तरीके से। तो चिनूक क्या है? ये आपकी लड़ाकू विमान नहीं है, ये आपका एक हेलीकॉप्टर है। वैसे अगर बेसिकली की बात करें कि चिनूक होता क्या है तो चिनूक आपकी एक वायु का नाम है, ठीक है, और उसी वायु के नाम पर हेलीकॉप्टर का नाम रखा गया है। निम्न में से कौन सा इंटरनेट खोज इंजन नहीं है? तो आप आसानी से बता देंगे विंडो क्या है। विंडो एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये आपका सर्च इंजन नहीं होगा। उत्तराखंड राज्य की पलायन रिपोर्ट के अनुसार राज्य के किस जिले से पलायन की दर सर्वाधिक है? यहाँ पे आपको जो आंसर करना था, आप यहाँ पे आंसर देखिए, अगर हम करंट की बात करें तो करंट में तो पौड़ी गढ़वाल है जहाँ पे सर्वाधिक पलायन की दर है, ठीक है, लेकिन ये 2011-12 का करंट अफेयर पूछा जा रहा है, उस समय हो सकता है यहाँ पे टिहरी गढ़वाल इसका सही उत्तर होना था, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट है ऑप्शन सी और ए को लेकर के, ठीक है। तो ये आपको ऑफिशियल आंसर की में ही मैच करना होगा। आई थिंक इसका ऑप्शन ए सही होना चाहिए। स्वतंत्रता के बाद किस वर्ष नैनीताल को उत्तर प्रदेश की ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया गया? तो ये भी एक सिंपल क्वेश्चन था, कोई वैसा क्वेश्चन नहीं था ये कि जो आपको बुक्स में ना मिले। सभी क्वेश्चन आपके ज़्यादातर बुक से ही बने हैं, थोड़े से घुमा कर बने हैं। स्वतंत्रता के बाद नैनीताल को उन्नीस सौ बासठ में उत्तर प्रदेश की राजधानी बनाया गया था, ठीक है, ग्रीष्मकालीन राजधानी। उत्तराखंड में पर्वतीय शीतोष्ण वनों का विस्तार पाया जाता है। तो यह प्रश्न आपको परीक्षावाणी में मिल जाएगा। 1800 से 2700 मीटर के मध्य यह वन पाए जाते हैं। भारतीय संसद में एक तारांकित तारांकित प्रश्न के लिए आवश्यक है। तो देखिए भारतीय संसद में जो तारांकित प्रश्न होता है उसका आपको मौखिक उत्तर वहां पे देना होता है, ठीक है। तो तारांकित प्रश्नों के जो उत्तर होते हैं वो मौखिक होते हैं और ये क्वेश्चन भी आपके लूसेंट से ही बना है। तो क्वेश्चन आपके थोड़े सिंपल हैं, कुछ कुछ क्वेश्चन हैं जो थोड़े से डीप पूछे गए हैं, थोड़े से घुमा के पूछे गए हैं और कुछ यूनिक क्वेश्चन है, ठीक है। लेकिन जो क्वेश्चन है ज्यादातर आप देखें तो आपको बुक्स में मिल जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा जनपद सबसे बाद में बना है? तो ये क्वेश्चन भी आपको आसानी से परीक्षावाणी में मिल जाएगा। सबसे बाद में बना है चंपावत, ठीक है। निम्न में से कौन सा चित्र प्रश्न चिन्हों के स्थान पर आएंगे? तो आपने यहां पे पहचाना था कि कौन सा चिन्ह आएगा। सही आंसर की बात करें तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर होना चाहिए, ठीक है, अगर हम इसके अपोजिट में देखें तो। चलिए नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? देखिए छिबरो जल विद्युत परियोजना ये टोंस नदी पर बनी है। ब्यासी जल विद्युत परियोजना ये आपके पिंडर पे ना होकर के ये आपके यमुना नदी पर बनी है, ठीक है। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। रम्माण लोक परंपरा संबंधित है। देखिए रम्माण लोक परंपरा ये आपके सलूट डुंगरा गांव से संबंधित है। ये क्वेश्चन भी आपको परीक्षा वाणी में मिल जाएगा। और रम्माण को लेकर के लगातार प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। देखिए पैटर्न जो आयोग का है, यहाँ पे जो प्रश्न उसने दिए हैं ज्यादातर बेसिक क्वेश्चन वही हैं जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। रम्माण को लेकर लगातार प्रश्न बनता है, जिलों के गठन को लेकर प्रश्न बनता है, बस यहाँ पे थोड़ा सा घुमा के पूछा है।
संयुक्त राष्ट्र के सांस्कृतिक निकाय की विश्व धरोहर समिति ने कुंभ मेले को मानवता की अमृत सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि श्रेणी में शामिल करने की घोषणा कब करी? ये थोड़ा क्वेश्चन आसान था, लेकिन जिस तरीके से उसने ऑप्शन को बनाए, ऑप्शनों ने इस क्वेश्चन को थोड़ा सा टफ बना दिया, क्योंकि सारे ऑप्शन अगर आप देखें तो नज़दीक है, खासतौर पे ऑप्शन बी और सी। सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, 7 दिसंबर 2017 को यूनेस्को की इसको सूची में शामिल किया गया था। ठीक है, तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। क्वेश्चन सिंपल था, सभी जानते थे कि 2017 में इसको शामिल किया गया है, लेकिन जिस तरीके से उसने डेट्स यहां पे दी है वहां से ये क्वेश्चन टफ बना है। टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में हैट्रिक लेने वाले पहले भारतीय गेंदबाज कौन है? सही आंसर है दीपक चहर। ठीक है, निम्न में से कौन ग्राफिकल फाइल के लिए एक्सटेंशन के लिए प्रयुक्त होता है? तो ग्राफिक फाइल के लिए जो एक्सटेंशन यूज होता है वो डॉट जी I F का यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? तो भारतीय पुरातत्व का जनक, ये भी एक सिंपल क्वेश्चन है, आपको लूसेंट में मिल जाएगा, अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है। कालसी के समीप राजा सीलवर्मन से संबंधित ऐतिहासिक स्थान कहाँ है? ये थोड़ा सा क्वेश्चन अलग था, जो कि सही आंसर है आपका ऑप्शन सी जगतग्राम। राजा राम मोहन राय की मृत्यु के बाद ब्रह्म समाज का नेतृत्व किसने किया था? अब देखिए इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट हो सकता है, क्योंकि जब आप इंटरनेट पे इसका आंसर चेक करें तो आपको देवेंद्रनाथ टैगोर को दिखाता है, लेकिन कुछ बुक्स में ये उल्लेख मिलता है कि जब राजा राम मोहन राय इंग्लैंड दौरे पे गए तो ये ब्रह्म समाज का जो नेतृत्व था वह द्वारकानाथ टैगोर को देकर गए थे। तो इसका आपको आयोग के आंसर का वेट करना पड़ेगा, ऑप्शन डी या ऑप्शन ए। गढ़वाल राइफल्स का गठन कब हुआ? तो गढ़वाल राइफल्स की स्थापना अठारह सौ सत्तासी में हुई और ये एक आसान सा क्वेश्चन था। निम्न में से लोक संस्कृति संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो देखिए लोक संस्कृति संग्रहालय पहले भी कई बार पूछा गया है, कब स्थापना हुई, कहाँ स्थापना हुई, किसने स्थापना करी, बहुत बार पूछा गया है। इस बार आपको लोकेशन पूछ दी और लोकेशन घुमाकर पूछ दी, तो ये आपके भीमताल के खुटानी में स्थित है। ठीक है, दी गई श्रेणी के प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? तो प्रश्नवाचक की जगह पर हम बात करें तो यहां पर आपका जो सही आंसर होना है ये 130 होना है। संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव किस आधार पर किया गया था? इसके अगर हम सही आंसर की बात करें, सही आंसर है ऑप्शन सी, प्रांतीय विधानसभाओं से अनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय वोट प्रणाली के द्वारा। यानी कि जो आपके प्रांतीय विधानसभा थे इनके सदस्यों को जनता ने चुना और इन सदस्यों ने फिर संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव किया। ठीक है, निम्न में से विकल्पों में आपने बताना है जो अन्यों से भिन्न है। सही की बात करें तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है, यहाँ पे ये सही उत्तर है। ठीक है, आप इसको दो तरीके से देख सकते हैं। पहला कि यहीं पर आपका क्यूब बन रहा है, ठीक है, ये इसका क्या है, क्यूब है, ये तीन का स्क्वायर है, ये तीन का क्यूब है, बाकी नहीं है। दूसरी चीज यही है जो आपके पाँच से विभाजित होते हैं, अन्य आपके पांच, ये वाला जो है आपका पाँच से विभाजित नहीं होता है।
हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विश्वविद्यालय कब केंद्रीय विश्वविद्यालय बना? तो ये क्वेश्चन भी आपको परीक्षा वाणी में मिल जाएगा। मैंने आपको हमेशा कहा कि ऐसे क्वेश्चंस की आपको डेट सहित याद रखनी है जो हाल ही की घटना है, और ये 2009 की घटना है तो उत्तराखंड के अकॉर्डिंग ये हाल ही की घटना है। सही आंसर है 15 जनवरी 2009 को एचएनबी को केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया। भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के बढ़ावे के लिए कहा गया है, यह अनुच्छेद संबंधित है। तो देखिए जो आर्टिकल 51 है, आप जानते हैं आर्टिकल 36 से लेकर इक्यावन तक आपके राज्य के नीति निदेशक तत्व आते हैं, ठीक है। इसके बाद आपका इक्यावन का आता है जो कि आपके मौलिक कर्तव्यों को लेकर संबंधित है। तो यहाँ पे मौलिक कर्तव्य तो कहीं दिख नहीं रहा है, इक्यावन का आता है उसमें वैसे भी, तो यहाँ पर इक्यावन है तो यह आपका क्या होगा, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। राज्यपाल किस अनुच्छेद के द्वारा अध्यादेश जारी कर सकता है? देखिए अगर आपने संविधान पढ़ा है अच्छे से, वहां पे आपको याद करने के लिए आसानी हो जाती है। आप जानते हैं राष्ट्रपति 123 के तहत जो अध्यादेश है वो जारी करते हैं। बस आपको नंबर थोड़े से उलट देने थे, 213 कर देना था और ये आपके राज्यपाल का बन जाएगा। जिस प्रकार आपके सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में बनता है ना 124 और 241, उसी प्रकार यहां पर भी था। ये थोड़ा सा नया क्वेश्चन था, भारत में राष्ट्रीय बाढ़ आयोग का गठन कब किया गया? तो राष्ट्रीय बाढ़ आयोग ये आपके 1976 में बनाई गई। 45 का आंसर होगा आपका ऑप्शन सी। कुमाऊं में कूली बेगार आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? देखिए कूली बेगार आंदोलन की अगर मैं बात करूं शुरुआत, ये आपका ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। जनवरी 1921 में यह आंदोलन शुरू होता है आपका, 1 जनवरी के करीब से शुरू हो जाता है और 13-14 जनवरी को यहाँ पे कूली बेगार प्रथा को समाप्त कर दिया जाता है, ठीक है। तो आंदोलन कब पारित ये हुआ आपका 1921 में। इसको लेके शायद एक क्वेश्चन और पूछा गया था कि कूली बेगार संबंधी प्रस्ताव कब पारित हुआ था, तो 1920 में तो आया था कूली बेगार संबंधी प्रस्ताव और 21 में आंदोलन शुरू हुआ। पिथौरागढ़ के मालपा गांव में भूस्खलन कब हुआ? देखिए यह क्वेश्चन जो अभी पिछले महीने 26 तारीख को आपका एग्जाम हुआ था वहां पर भी मालपा भूस्खलन को लेकर पूछा गया था और यहां पे रिपीटेड क्वेश्चन है, तो ये क्वेश्चन भी आपका सिंपल था। अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे इसका सही आंसर है। उत्तराखंड के किस संस्तर में चूने का पत्थर पाया जाता है? तो इस क्वेश्चन को लेकर के थोड़ा सा आंसर आपको आयोग का इंतजार करना होगा। अकॉर्डिंग जो मेरे अकॉर्डिंग इसका आंसर नागथात होना चाहिए, ठीक है, ऑप्शन ए। आदिस अबाबा नगर की स्थापना कब हुई? देखिए आदिस अबाबा जो ये नगर है अफ्रीकी देश इथोपिया की राजधानी है और इसकी स्थापना यहाँ पे पूछी जा रही है, तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक क्वेश्चन या गलत क्वेश्चन भी इसको कह सकते हैं। किसी भी देश की राजधानी वो भी आपको यहाँ पे उसकी स्थापना पूछी जा रही है, ठीक है। तो आदिस अबाबा की बात करें तो अगर आप इसको चेक करें तो 1886 इसकी स्थापना बताता है। यहाँ पे आपके ऑप्शन 1886 है नहीं, तो उपयुक्त में से कोई नहीं इसका आंसर होना चाहिए था। अब देखते हैं आयोग 1886 को क्या सत्तासी के निकट मानकर इसको आंसर करता है या डी को आंसर करता है, ठीक है। जो इसका ऑफिशियल है स्थापना इसकी 1886 में हुई थी।
निम्न में से एक पासे की चार स्थितियां हैं, आपने पासे को देखना था और ये बताना था कि जो दो है इसके बराबर में क्या आएगा, इसके अपोजिट में क्या आएगा। अगर दो सबसे ऊपर होगा तो सबसे निचली फलक पर कौन सा होगा। सही आंसर होगा ऑप्शन सी पांच। ठीक है, थारू जनजाति के लोग स्वयं को किसका वंशज मानते हैं? देखिए थारू जनजाति के लोग अपने आप को राणा प्रताप का वंशज मानते हैं। उत्तराखंड के किस जनपद में सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान व अभ्यारण्य है? तो ये तो आसान सा क्वेश्चन था, आप आसानी से बता देते, चमोली जनपद में। चमोली जनपद में आपकी फूलों की घाटी भी है, इसके अलावा जो आपका केदारनाथ वन्यजीव विहार है वो भी आपका चमोली में ही आ जाता है। ठीक है, तो ये आप आसानी से बता देते। नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान भी आपका कहाँ है? चमोली में है। पंचायत राज के संबंध में बलवंत राय मेहता समिति की रिपोर्ट किस वर्ष आई थी? देखिए जो बलवंत राय समिति है इनकी स्थापना, इस समिति का गठन जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन में किया गया था। ठीक है, और इसने अपनी रिपोर्ट सरकार को नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन में दे दी थी। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होना है ऑप्शन ए इसका सही उत्तर होना है। नेक्स्ट है, विश्व में मछली उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तो देखिए विश्व में मछली उत्पादन में भारत का दूसरा स्थान है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। सरकारी बजट प्रदर्शित करता है। सरकारी बजट आपका सरकार के नए कार्यक्रमों के बारे में जानकारी देता है, सरकार की आर्थिक नीति का दस्तावेज होता है और सरकार के आय और व्यय का विवरण होता है। ये सभी यहाँ पे सही आंसर हैं। वन नीति उन्नीस सौ बावन के अनुसार भूभाग का कितना प्रतिशत वनों के अंतर्गत होना चाहिए? तो ये भी आसान क्वेश्चन है, ये भी टफ नहीं होगा, तैंतीस प्रतिशत होना चाहिए जो आपकी वन नीति आई थी। ठीक है, मैदानों में पच्चीस प्रतिशत, पहाड़ों में साठ प्रतिशत। अंडमान निकोबार एवं लक्षद्वीप समूह समेत भारत की संपूर्ण तटरेखा की लंबाई कितनी है? सही आंसर की बात करें ऑप्शन सी इसका सही आंसर होना चाहिए। पिचहत्तर सत्रह किलोमीटर ये भारत की संपूर्ण तटरेखा है। एग्जैक्ट की बात करें तो ये आपकी पिचहत्तर सोलह दशमलव छः होती है। ठीक है, लेकिन ये वाला जो ऑप्शन है इसने इस क्वेश्चन को थोड़ा सा डाउटफुल बना दिया है। मेरे अकॉर्डिंग आयोग को राउंड ऑफ करके सत्रह ही आयोग इसका आंसर मानेगा। ठीक है, गढ़वाल के राजा अजय पाल ने अपनी राजधानी राज्य की राजधानी देवलगढ़ से श्रीनगर कब स्थानांतरित करी? तो देखिए यह क्वेश्चन आपको ऑप्शन के आधार पर अगर आप देखें तो थोड़ा इजी आयोग ने बना दिया जिसने इसको पढ़ा होगा। देखिए ज्यादातर बुक्स बताती हैं अजय रावत ने पंद्रह सौ सत्रह में श्रीनगर को अपनी राजधानी बनाया था देवलगढ़ से हटा करके, लेकिन आप देख सकते हैं पंद्रह सौ सत्रह के करीब आपका केवल एक ही आंसर है पंद्रह सौ पंद्रह, तो आप इसको टिक कर सकते हैं। तो पंद्रह सौ पंद्रह आयोग इसका सही मानेगा, ये बिल्कुल सही उत्तर है। अगर यहाँ पे ऑप्शन होता उपयुक्त में से कोई नहीं तो फिर यहाँ पे आपके जो क्वेश्चन है उसके डिलीट होने के चांसेस बढ़ जाते।
सौका समुदाय को किस एक अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो देखिए सौका समुदाय आप जानते हैं, सौका कौन है? भोटिया जनजाति की एक उपजाति है। रोशन रीता से लंबा है, उज्जवल रवि से लंबा है, लेकिन उतना लंबा नहीं जितना कि रीता है। तो आप इसको अगर मैच करेंगे तो रवि यहाँ पे सबसे छोटा निकलेगा। श्रीनगर के पास देवलगढ़ में किस राजा के द्वारा अपनी कुल देवी राज राजेश्वरी के मंदिर की स्थापना की गई? तो ये क्वेश्चन भी आपने पढ़ा है, अच्छे से पढ़ा है, हिस्ट्री में पढ़ा है। राज राजेश्वरी जो है पंवारों की कुल देवी थी और इनकी स्थापना देवलगढ़ में किसने करी थी? अजयपाल ने करी थी। ठीक है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। मौर्य प्रशासन में किस अधिकारी के पास मुद्रा नीति पर नियंत्रण रखने का कार्यभार था? सही आंसर होना था ऑप्शन सी लक्षणाध्यक्ष। ठीक है, तो लक्षणा अध्यक्ष जो है ये आपका जो पूरा मुद्रा नीति होती थी उस समय, कितने सिक्के छपेंगे कितने नहीं छपेंगे, उन सब का लेखा जोखा कौन रखता था? यही रखता था। ये थोड़ा सा नया क्वेश्चन था। सल्तनत काल में बाजार नियंत्रण प्रणाली नीति को लागू करने वाला पहला सुल्तान कौन था? तो ये क्वेश्चन भी रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है। बाजार नियंत्रण नीति किसने शुरू करी थी? अलाउद्दीन खिलजी ने। तो ये क्वेश्चन भी रिपीटेड है। टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना 1939 में की गई थी श्रीदेव सुमन के द्वारा। कहां पे की गई थी? देहरादून में की गई थी। ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। ठीक है, ये भी आसान क्वेश्चन है, आसानी से आपको परीक्षा वाणी में मिल जाएगा। पाली बौद्ध साहित्य में उत्तराखंड क्या कहलाता है? तो देखिए पाली के बौद्ध साहित्यों में जो बौद्ध साहित्य हैं पाली भाषा में लिखे गए, उनमें उत्तराखंड को वैसे तो हेमवंत कहा गया है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे हेमवंत दिया है तो इसको आयोग को सही आंसर मानना चाहिए, ज़्यादा डिफरेंट नहीं है, केवल जो आप बोल सकते हैं कि स्पेलिंग का डिफरेंस है थोड़ा सा, तो इसको आयोग को सही आंसर करना चाहिए हेमवंत। ठीक है, तो सही आंसर ए होना चाहिए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक का प्रकाशन करता है? तो ये जारी करता है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। ठीक है, आईएमएफ के द्वारा द्वारा जो आपकी वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक है यह प्रकाशित की जाती है। In the garb of Nanda Devi Rajat के लेखक कौन है? तो देखिए यह किताब के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं मिली है, तो आप इसका आंसर आपको देखना पड़ेगा, आयोग इसका आंसर क्या बताता है। ज़्यादातर बात करें तो चंद्र सिंह नेगी और डॉक्टर प्रेमचंद चमोली में इसका कंफ्यूजन है। चंद्र सिंह नेगी इसका लगभग सही आंसर होना चाहिए। हरिद्वार से बद्रीनाथ और केदारनाथ जाने वाली सड़क का निर्माण किसने करवाया था? तो ये क्वेश्चन अगर आपने हिस्ट्री को उत्तराखंड की चंद उसको जो अंग्रेजों का शासन था उसको पढ़ा है अच्छे से, तो आप इस क्वेश्चन को आसानी से कर जाते। देखिए कौन सा ऐसा कमिश्नर था जिसके ऊपर हिंदू धर्म के प्रचार प्रसार का आरोप लगा था? विलियम ट्रेल, क्योंकि उसने जो धार्मिक स्थान है उत्तराखंड के या हिंदुओं के, बद्रीनाथ या केदारनाथ, यहाँ वाली सड़कों के निर्माण में ज़्यादा रुचि दिखाई थी, तो वहां से आप इसका लॉजिक लगाकर ट्रेल को टिक कर सकते थे।
छोलिया संबंधित है। तो ये क्वेश्चन भी रिपीटेड है, कई बार पूछा गया है कि सरो नृत्य कैसा है, तलवार वाला है, वीरगाथा वाला है। यहाँ पे छोलिया के बारे में पूछा गया तो ये आपका वीरगाथा नृत्य है। हिंदू तीर्थ स्थल जागेश्वर के मुख्य देवता कौन है? देखिए जागेश्वर में माना जाता है कि भगवान शिव ने यहाँ पे तपस्या करी थी और यहीं पे कार्तिकेय भगवान का जन्म भी होता है। तो यह जो धाम है ये किसको समर्पित है? भगवान शिव को। मलेरिया वैक्सीन की खोज करने वाले प्रख्यात वैज्ञानिक रोनाल्ड रॉस का जन्म कहाँ हुआ था? वर्तमान में उत्तराखंड के कौन से नगर में? देखिए इन्होंने मलेरिया वैक्सीन की खोज करी थी, इनको नोबेल पुरस्कार भी मिला। हमने बात करी थी कि आपको उनको याद रखना है क्योंकि उत्तराखंड में जन्मे हैं और नोबेल पुरस्कार विजेता हैं। इनका जन्म आपके अल्मोड़ा में होता है, ठीक है। नेक्स्ट है ग्रीन गुड डीड्स का क्या अर्थ होता है? ग्रीन गुड डीड्स का अर्थ होता है पर्यावरण के प्रति जागरूकता लाने का अभियान। पाणिनि की रचना में उल्लिखित कालकूट की पहचान किस स्थल से की जाती है? देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा उसने आसान ये बना दिया कि आपने पढ़ा है कि कालसी का प्राचीन नाम क्या है, कालकूट। आपको यहाँ पे एक फैक्ट और मिल गया कि कालसी का नाम कालकूट कौन सी रचना में मिलता है, तो आपको ध्यान रखना है पाणिनि की जो रचना है अष्टाध्यायी, वहां पे मिलता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना, अगली बार घुमा के पूछ सकता है। अभी तो इसका आंसर आपने पढ़ा था पहले भी कि कालसी को ही पहले कालकूट कहते थे, इसलिए टिक कर दिया गया। लेकिन अगर उसने घुमा के पूछा होता कि कौन से ग्रंथ में कालसी का नाम कालकूट मिलता है, तो यह काफी टफ क्वेश्चन बन जाता। पूर्वोत्तर के विकास पर समग्र ध्यान देने के लिए भारत सरकार ने पूर्वोत्तर परिषद की स्थापना कब करी? देखिए पूर्वोत्तर परिषद की बात करूं तो इसकी स्थापना भारत सरकार के द्वारा 1971 में की गई। वैसे 1971 में अधिनियम आया था और स्थापना जो हुई, ये जो परिषद अस्तित्व में आई, ये आपके 72 में आई, लेकिन 72 ऑप्शन में है नहीं और उपयुक्त में से भी कोई नहीं है, तो 71 इसका सही आंसर है। उत्तराखंड के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी कालू मेहरा ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में कौन सा गुप्त संगठन बनाया था? तो ये क्वेश्चन भी रिपीटेड क्वेश्चन है, आयोग के पुराने पेपर्स में आपको मिल जाएगा। क्रांतिवीर नामक संगठन बनाया था, ठीक है। और पूछा यह भी जाता है कई बार कि उत्तराखंड के प्रथम स्वतंत्रता सेनानी कौन है, तो कालू मेहरा हैं। 1850 में ईस्ट इंडिया के आमंत्रण पर चीनी चाय विशेषज्ञ गढ़वाल आया था। कौन सा था वो चीनी चाय विशेषज्ञ जो गढ़वाल आया था कंपनी के निमंत्रण पर? वो था आपका एस आई वांग, ठीक है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। यह प्रश्न आपको अजरावत की बुक में मिल जाएगा, बी एस नेगी में भी यह प्रश्न आपको मिल जाएगा। सर्दियों में, सर्दियों के आरंभ में तमिलनाडु के तटीय प्रदेशों में वर्षा किस कारण से होती है? तो तमिलनाडु के जो आपके तटीय प्रदेश हैं वहाँ पे शीतकाल की जो वर्षा होती है वो आपके उत्तर पूर्वी मानसून के कारण होती है। नेक्स्ट है, निम्न में से आपने बताना था कि उन वक्ताओं के बारे में बारे में आपने बताना था जो ना तो प्रश्नात्मक हैं और ना ही आपके डॉक्टर हैं। तो सही आंसर इसका क्या होगा? ये वाला सही आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन डी।
रवाई आंदोलन कब हुआ था? देखिए ये भी आसान क्वेश्चन है, आपको आसानी से किसी भी बुक में मिल जाएगा, परीक्षा वाणी में भी मिल जाएगा। रवाई आंदोलन आपके 1930 में चला था। भारत में अदृश्य बेरोजगारी सबसे ज्यादा किस क्षेत्र में पाई जाती है? सही आंसर होगा कृषि क्षेत्र में। और यही प्रश्न कुछ दिन पहले एसएससी की परीक्षा में भी पूछा गया था, ठीक है, और उससे पहले भी ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है एसएससी के द्वारा। तो अदृश्य बेरोजगारी आपकी कृषि क्षेत्र में देखने को मिलती है। कुमाऊं का अंतिम गोरखा सुब्बा कौन था? तो कुमाऊं का अंतिम गोरखा सुब्बा था आपका बमसाह चौतरिया जो था, ये कुमाऊं का आखिरी सुब्बा था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, ये भी आपको किसी भी बुक में मिल जाएगा। देवीधुरा से प्राप्त महापाषाण कालीन मानव समाधियों की खोज का श्रेय किसे जाता है? तो ये जाता है हैनवुड को। हैनवुड ने देवीधुरा से जो महापाषाण काल के यहाँ पे समाधियां हैं इनकी खोज करी थी और हैनवुड को ही उत्तराखंड में पुरातात्विक का जनक माना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, दी गई इस आकृति में त्रिभुज और चतुर्भुजों की संख्या आपने बतानी थी। सही जो आंसर इसका होना चाहिए यहाँ पे ऑप्शन बी होना चाहिए, ठीक है, 21 और 7। नेक्स्ट है, एच जी वाल्टन द्वारा लिखित पुस्तक ब्रिटिश गढ़वाल अ गजेटियर किस वर्ष प्रकाशित हुई? तो ये क्वेश्चन भी आपको परीक्षा वाणी में मिल जाएगा। यह जो किताब प्रकाशित हुई आपकी 1912 में प्रकाशित हुई। निम्न में से कौन सा विषय है आपका भारत के संविधान की 11वीं अनुसूची का भाग नहीं है? तो इसका आंसर आपको आयोग की ऑफिशियल आंसर की से पता चलेगा। ज्यादातर जो इसका आंसर माना जा रहा है ऑप्शन सी इसका आंसर माना जा रहा है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस नहर से किस नहर को दामोदर नदी से निकाला गया है? तो दामोदर नदी से निकाली गई नहर है आपकी ऑप्शन ए एडन नहर, ठीक है। दामोदर नदी को लेकर के आपके दो प्रश्न और हैं जो बनते हैं। पहला प्रश्न तो ये बनता है कि दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है, ठीक है, ये क्वेश्चन बनता है। दूसरा प्रश्न ये बनता है कि भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना कौन सी नदी पर बनी, तो वो आपकी दामोदर नदी पर ही बनी थी। ये दो प्रश्न आपको याद रखने थे। और अब आपको ये तीसरा ये भी याद रखना है कि जहां से आपकी एडन नहर निकली है। ट्रेल ने 80 साला बंदोबस्त कब पेश किया था? तो 80 साला बंदोबस्त विलियम ट्रेल के द्वारा 1823 में लाया गया था, ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। निम्न में से कौन सा अक्षर समूह अन्य तीन से भिन्न है? तो अन्य तीन से आपने भिन्न बताना था, जो सही आंसर लग रहा है वो है आपका option D F G H I, क्योंकि यहीं पर आपके जो चारों शब्द हैं, चारों अक्षर हैं, वो क्रम में हैं, एफ जी एच आई लगातार लगातार आ रहे हैं ये, ठीक है, जबकि सब में क्या है, डिफरेंस है। भारतीय सिविल सेवा एक्ट कब पारित हुआ था? तो भारतीय सिविल सेवा एक्ट आपका 1861 में पारित होता है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा।
अगला है लंपिया धूरा दर्रा जोड़ता है। लंपिया लंपिया धूरा दर्रा जो है आपका ये पिथौरागढ़ को तिब्बत से जोड़ता है। ये भी एक आसान प्रश्न था। निम्न ग्रिड में आपने बताना है प्रश्नवाचक के आधार जगह पर क्या आएगा। तो देखिए तीन है, तीन का क्यूब कर दिया, दो है, दो का क्यूब कर दिया, चार है, चार का क्यूब कर दीजिए, चौंसठ पे टिक कर दीजिए। उत्तराखंड के किस राजवंश की एक भी मुद्रा प्राप्त नहीं हुई है? तो मुद्राएं यहाँ पे यहाँ पे चंदों की भी मिली है, कुड़िंद की भी मिली है, परमार की भी मिली है, लेकिन फिर भी यहाँ पे डाउट हो सकता है चंदों को लेकर के और उपयुक्त में से कोई नहीं करके लेकर के, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होना चाहिए। चंदों की मुद्राओं का उल्लेख तो मिलता है, मुद्रा प्राप्त हुई है या नहीं हुई है इसके ऊपर अगर आयोग जाता है तो फिर इसका आंसर चंदवंश माना जा सकता है। एक पुरुष ने पश्चिम की ओर चलना आरंभ किया तो आपको आखिर में बताना था कि वो कौन सी दिशा में जा रहा है। तो ये काफी सिंपल क्वेश्चन था, उत्तर दिशा में जा रहा है। किस नदी पर उत्सायु जाल उत्सायु जल विद्युत परियोजना बनी है? तो जो आपकी उत्सायु जल विद्युत परियोजना है ये आपके अलकनंदा के ऊपर बनी हुई है और यह भी एक सिंपल प्रश्न है जो आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट है, किस अमेरिकी कंप्यूटर कंपनी को बिग ब्लू कहा जाता है? तो बिग ब्लू के नाम से जानी जाती है जो आपकी आईबीएम है, कंप्यूटर के क्षेत्र की सबसे बड़ी कंपनी इसको माना जाता है, इसे ही बिग ब्लू कहते हैं। उत्तराखंड प्रोजेक्ट शिक्षा आरंभ करने वाला भारत का कौन सा राज्य है? तो प्रोजेक्ट शिक्षा उत्तराखंड ने सबसे पहले लागू करी थी, ठीक है। अर्थव्यवस्था के तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत सम्मिलित में से कौन सी सेवा, निम्नलिखित में से कौन सी सेवा सम्मिलित है? तो तीसरे क्षेत्र में कौन सी सेवा आती है? सही आंसर है जो आपकी संचार है, ये आपके तीसरे क्षेत्र में आती है। तीसरा क्षेत्र जो है आपका सेवा क्षेत्र, तो यहाँ पे सेवाएं तो दी जाती हैं संचार में, ठीक है। सतोपंथ हिमनद उद्गम स्थल है। देखिए इतना आसान क्वेश्चन था, सतोपंथ ग्लेशियर किसका उद्गम है सब बताएंगे, अलकनंदा का है, ठीक है। किसके द्वारा स्वाधीन प्रजा नामक साप्ताहिक पत्रिका का आरंभ किया गया था? तो साप्ताहिक जो ये पत्रिका है स्वाधीन प्रजा, यह विक्टर मोहन जोशी के द्वारा शुरू की गई थी। तो यहाँ पे सही आंसर होगा मोहन जोशी, ठीक है। और अंतिम प्रश्न था, दक्षिण एशिया के देशों ने दक्षेश के घोषणा पत्र पर किस वर्ष और किस सम्मेलन में हस्ताक्षर किए थे? यानी कि सार्क के बारे में बात हो रही है कि सार्क ने जो अपना उनका जो घोषणा पत्र है उसके ऊपर उन्होंने हस्ताक्षर कब किए? तो इसका जो सही आंसर है वो पहला ही सम्मेलन था उन्नीस सौ पिचासी का, जहां पे इन्होंने अपने घोषणा पत्र पे हस्ताक्षर किए थे। तो फ्रेंड्स ये हैं आपके जो कनिष्ठ सहायक की परीक्षा थी उसके दोनों शिफ्ट के पेपर हमने यहाँ पे देखे। पहली शिफ्ट का हमने मॉर्निंग में देखा, nd शिफ्ट हमने यहाँ पे सॉल्व करी। उम्मीद करता हूँ आपने सभी आंसर को अपने मैच किया होगा और आपके जितने भी मार्क्स यहाँ पे बन रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमने एक पोल कराया था, पोल में मैक्सिमम लोगों का कहना है कि उनके 65 मार्क्स से कम मार्क्स यहाँ पे बन रहे हैं, यानी कि काफ़ी कम लोग कह रहे हैं कि उनके 65 से ऊपर यहाँ पे मार्क्स आ रहे हैं। पेपर थोड़ा सा आपका ज़्यादा हार्ड भी नहीं था, ज़्यादा इजी भी नहीं था, मीडियम लेवल का आपका एग्ज़ाम था। तो आपने अगर चीज़ों को डिटेल में अच्छे से पढ़ा होगा तो आप आसानी से यहाँ पे लॉजिक के थ्रू भी आंसर को आप यहाँ पे सर्च कर सकते थे। जब इसकी ऑफिशियल आंसर की आ जाएगी, कोशिश करेंगे कि इसको और ज़्यादा डिटेल में सॉल्व करने की, कौन सा क्वेश्चन क्या बना, क्योंकि अभी हम केवल आंसर की को सॉल्व कर रहे हैं। जब ऑफिशियल आंसर की आ जाएगी तो हम देख सकते हैं कि आयोग ने किस क्वेश्चन को क्या सोचकर बनाया था और उसके आधार पर हम और ज़्यादा डिटेल में बात कर सकते हैं। अगर मेरिट की बात करें तो मेरिट आपकी बिल्कुल इसकी 75 से नीचे ही रहेगी, 70 तक इसकी मेरिट आपकी जा सकती है, ठीक है। 70 75 से ऊपर इसकी मेरिट नहीं जाने वाली, ठीक है। मैक्सिमम 75, वैसे 70। एक और चीज़ आपने यहाँ पे प्रश्नों का जो पैटर्न को देखा तो प्रश्नों का पैटर्न आपका इस तरीके से है कि आपने जो आसान चीज़ पढ़ी है ना, उसी चीज़ को लेकर उसने क्वेश्चन घुमाकर आपको पूछा गया है। तो आपको आगे जो तैयारी है वीडियो के लिए, जो आपका पेपर होना है, जो बताया जा रहा है कि इस महीने के आखिर में हो सकता है, आपको चीज़ों को अब लिंक करके पढ़ना पड़ेगा। आपको एक क्वेश्चन आपने पढ़ा, मान लीजिए आपने कोई भी एक क्वेश्चन पढ़ा और उससे रिलेटेड कितने क्वेश्चन बन सकते हैं ना, वो आपको खुद बनाने पड़ेंगे। उन चीज़ों को लिंक करके आपको पढ़ना पड़ेगा तो ही आपको ज़्यादा फायदा होगा। और दूसरी चीज़ देखिए, यहाँ पे ज़्यादा क्वेश्चन परीक्षा वाणी से नहीं बने हैं ऐसा कहा जा रहा है। देखिए, परीक्षा वाणी इसकी बेसिक बुक है, बिना परीक्षा वाणी के आप UKSSC को क्रॉस नहीं कर सकते हो, ना बिना अजय रावत के। अजय रावत से तो बने हैं, परीक्षा वाणी से भी कुछ प्रश्न बने हैं, काफ़ी प्रश्न बने हैं। अगर आप देखें 40 में से अगर आपके परीक्षा वाणी से 10 क्वेश्चन भी इसमें बने हैं तो बहुत है, एक बुक आपको 10 क्वेश्चन दे रही है, तो बिना बेसिक के आप नहीं कर सकते हो। यूनिक क्वेश्चन आपको सिलेक्शन नहीं दिला सकते हैं, आपको बेसिक कवर करना पड़ेगा, उनके साथ आप यूनिक को लेकर चलें तो ही आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो सकता है। तो मैं आपको इतना ही कहूँगा, अभी इसकी ऑफिशियल आंसर की आएगी, उसके बाद डिटेल में बात करेंगे। लेकिन अभी आप जो वीडियो की तैयारी कर रहे हैं, जिनका वीडियो का पेपर है, पंचायत अधिकारी का पेपर है, आप अपने बेसिक्स को कंटिन्यू करें, जो आपकी बेसिक बुक्स हैं उनको कंटिन्यू करें, आप परीक्षा वाणी को रिवाइज करते रहें, साथ में लूसेंट को पढ़ते रहें। लूसेंट से काफ़ी सारे प्रश्न बने हैं और हर एक छोटी चीज़ को लिंक करते हुए पढ़ें तो ही आपको यहाँ पे ज़्यादा फायदा होगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही कमेंट करके ज़रूर बताएं आपका कितना स्कोर यहाँ पे आ रहा है। Thank you friends.